नई सरकार बनने में थोड़ा वक्त बचा है 21 अक्टूबर को पोलिंग होने के बाद 24 अक्टूबर को मत गणना होगी कुल मिलाकर इसी महीने हरियाना में नई सरकार का गटरन हो जाएगा किसकी दिवाली रंगीन बनेगी और किसकी रह जाएगी फिकी ये तो वोटर्स तै करेंगे लेकिन कयास इस बात को लेकर लगाय जाने लगे हैं कि अगर सरकार बीजेपी या फिर जेजेपी की बनती है तो मंतरी मंडल में जगे किसे मिल सकती है नई मंतरी मंडल को लेकर हम आज हिसार जिले की बात करेंगे पिछली सरकार में नारनून से विधायक कैप्टर अमीमन寊को, विधत मंतरी और हिसार के विधायक डिक्टर कमल कुप्ता को पहले सी पीयस और बाद में चेरमेन का दरजा दिया गया था लेकिन अब नए मंत्री मंडल में यह माना जा रहा है कि अगर सरकार फिर से बीजेपी बनाने के स्थिति में होती है तो हिसार परवालावे हैं हासी में से दो को स्थान मिल सकता है यह हम उस सूरत में बात कर रहे हैं जब सरकार भी बीजेपी की बने और इन तीनों जगहों से बीजेपी के प्रत्यासी जीत हासिल कर पाएं इसके अलावा अगर जेजेपी अपने दम पर या फिर मिली जूली सरकार में शामिल होती है तो रामकुमार गोतम का नंबर मंत्री मंडल में पढ़ सकता है बशरते की वे पहले नारनुन से चुनाव जीतने में काम्याब हो। इसकी वज़े ये है कि हमने जिन चार निताओं के नाम आपको बताए है उनका कद अपनी अपनी पार्टी में बढ़ा है। सुतर ये भी बताते हैं कि मंत्री मंडल में शामिल होने का एक बड़ा पैमाना जीत का मार्जन भी रहेगा। यही वज़े है कि नेता रात दिन पस्कीना बहाने में लगे है। फार्टी के तरफ से उन्हें साफ साफ संकेत दिया गया है कि जो नेता अच्छे मार्जन से यानि के वोटो के अधिक अंतराल से जीत कर आएगा उसे मंत्री मंडल में तरजी दी जा सकती है। आप देखते रही है एकमत पोस्ट और हाँ अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिये लाल लंग के सब्सक्राइब बटन को दबाएं। साथ में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करें ताकि हर अपडेट हर कबर सबसे पहले आप तक पहुंचें।